Stock market क्यों गिरा आज, इस पर हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में। मैं जानता हूं कि आप सब एक्सपेक्ट कर रहे होंगे कि परिमल सर कब आकर ये वीडियो करेंगे about why the stock market is falling, पर वो फिलहाल अवेलेबल नहीं है। अ, लेकिन मैं पूरी कोशिश करूंगा आपको समझाने की, अ, वो रीजंस जिनकी वजह से stock market, अ, कह सकते हैं कि गिर रहा है करंटली, एंड investors को ऐसे एनवायरनमेंट में क्या करना चाहिए, अ, इस पर मैं थोड़ा सा डिटेलिंग देने की कोशिश आपको करूंगा। अगर आपको ये प्रयास अच्छा लगे तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक किए, अ, कीजिएगा एंड शेयर करें विद मैक्सिमम पीपल। तो चलिए समझते हैं क्या-क्या चीज़ें हुई हैं मार्केट में आज एंड उसके पीछे क्या नम-, क्या रीजंस हो सकते हैं। तो अगर नंबर्स देखें तो Nifty 50 is down by around 0.8%, लेकिन ज़्यादा capital erosion mid caps and small caps में देखा गया। अ, mid caps and small caps के इंडाइसेस 2% से भी ज़्यादा से नीचे रहे आज। सेक्टरल इंडाइसेस देखें तो निफ्टी IT actually gainer रहा आज। निफ्टी IT ऊपर है बाय 0.66%, लेकिन बाकी सारे इंडाइसेस में आज एक फॉल नजर आया। निफ्टी पीएसयू बैंक का जो इंडेक्स है that is down by 3.31%। तो समझते हैं क्या-क्या रीजंस है। मेनली सारे रीजंस जो हमने पिछले हफ्ते देखे थे वही रीजंस अभी भी कंटिन्यू हो रहे हैं मार्केट में। उन्हीं चीज़ों की वजह से थोड़ी बहुत, अ, थोड़ी बहुत वीकनेस जो है वो नज़र आ रही है। निफ्टी एंड सेंसेक्स के सारे इंडाइसेस अब 6 कंसेक्यूटिव सेशंस के लिए नीचे रहे हैं एंड 5% से भी ज़्यादा, अ, जो है ये इंडाइसेस नीचे आ चुके हैं जो हफ्ते भर पहले के इंडाइसेस के लेवल्स थे वहाँ से। अभी भी मार्केट का जो डिक्लाइन है उसमें significant sell off F P Is के द्वारा ही नज़र आ रहा है। तो एफ पी आई सेलिंग अभी भी कंटिन्यू हो रही है। अ, मैं जिस टाइम पर वीडियो बना रहा हूँ अब तक नंबर्स सामने आना बाकी है कि कितना, अ, एफ पी आई सेलिंग आज हुआ है, but it is, uh, it is expected कि काफ़ी सारा सेलिंग आज भी एफ पी आईज के द्वारा हुआ होगा। इंडियन मार्केट्स आज ओनली लूजर रहे इन दी एशियन मार्केट्स। तो हैंगसेंग का जो इंडेक्स है, चाइनीज इंडेक्स है, वो अप रहा बाय 1.57%। Japanese index Nikkei was also up by 1.77%। तो अभी भी एफ पी आई सेलिंग वही प्राइमरी फैक्टर दिख रहा, दिखाई दे रहा है। अभी भी वही ट्रेंड कंटिन्यू हो रहा है कि एफ पी आईज ने अब तक अराउंड 40,000 करोड़ का सेलिंग किया है in the last 4 days and Hang Seng index में, अ, थोड़ी बहुत इंक्रीज अभी भी नजर आ रहा है। तो काफ़ी सारा मेजर मनी इंडिया से चाइना में फ्लो हो रहा है ऐसा नज़र आ रहा है। अगेन चाइनीज़ मार्केट्स क्यों ऊपर है, उन्होंने, अ, उनकी जो सेंट्रल बैंक है उन्होंने हाल ही में स्टिमुलस दिया था, तो उसके बाद से, अ, उनका जो इंडेक्स है Hang Seng index and Shanghai composite है, दोनों इंडेक्सेस ऊपर जाते हुए नजर आए हैं। एक और रीज़न, मिडल ईस्ट का टेंशन अभी भी कंटिन्यू हो रहा है। हिजबुल्लाह जो एक, अ, ग्रुप है उन्होंने अनाउंस किया कि वो एक अटैक करने वाले हैं इजरायली ट्रूप्स पर जो, अ, लेबनान में स्टेशनड है करंटली। तो टेंशन्स अभी भी मिडल ईस्ट में एस्केलेट हो रही है। इससे क्या असर होता है? जनरली इससे क्रूड के प्राइसेस बढ़ते हैं एंड बढ़ते हुए क्रूड प्राइसेस इंडिया के लिए अच्छी खबर नहीं है, बिकॉज 80% इंडिया का जो डिपेंडेंस है ऑयल के लिए वो इंपोर्ट पर ही होता है। तो ऐसे में इंडिया के, अ, जो सारे fiscal and current, uh, and current account deficit numbers है उस पर ज़्यादा असर होने लगता है।
एक और चीज़, एक और रिएक्शन जो हो सकती है मार्केट ने दी है, that is related to state election exit polls. तो एग्जिट पोल्स आए हैं सामने for J and K and Haryana elections, जहां पर बीजेपी के जो सीट्स है वो लैगिंग नजर आ रहे हैं। इन्वेस्टिंग पॉइंट ऑफ व्यू से problem is not about BJP और Congress being in power, but investors को जनरली ये पसंद है कि state government and central government same party चलाए, तो वो पॉलिसी मेकिंग के लिए ईजी रहता है। तो हो सकता है उस वजह से मार्केट में थोड़ी बहुत वीकनेस हो। तो ये एक इमीडिएट रिएक्शन जो है मार्केट्स ने, Sensex, Nifty and overall markets ने हम कह सकते हैं कि एग्जिट पोल के रिएक्शंस पर भी दे दिया हो। तो सब्सटैंशियल फॉल जो है मार्केट में वो mid caps and small caps में नजर आया। तो एक और चीज़ जो दिख रही है मार्केट में जो पिछले हफ्ते में नहीं दिखी थी वो यही है कि flight of capital within India नजर आ रहा है from mid caps and small caps over to the large caps. अगर हम पिछले कुछ महीने में देखें तो निफ्टी फिफ्टी जो इंडेक्स है उसने मिड कैप्स या फिर स्मॉल कैप इंडाइसेस से बेटर रिटर्न्स दिए हैं। तो हो सकता है वैल्यूएशन एक कंसर्न जो mid caps and small caps में हमें दिखाई दे रहा था, उस वजह से थोड़ा फ्लाइट ऑफ कैपिटल होने लगा है कि investors अब प्रेफर कर रहे हैं ऐसे जियो जियोपॉलिटिकल सिनेरियो में कि लार्ज कैप्स में वो रहना ज़्यादा पसंद करेंगे। अब investors ने क्या करना चाहिए, इस पर हमेशा हम लास्ट में थोड़ा बहुत डिटेलिंग देते हैं। जैसे परिमल सर भी हमेशा कहते हैं कि red is the colour of opportunities. तो अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टेड इन्वेस्टर हो एंड एक प्रॉपर फाइनेंशियल प्लानिंग के साथ आप आपके सारे investments को अप्रोच करते हैं, तो ऐसे में आप जैसे इन्वेस्टर के लिए ऐसा मार्केट फॉल से ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। आपके फाइनेंशियल गोल्स को टैग करके अगर आपकी इन्वेस्टमेंट अभी भी जारी है तो उसमें कोई चेंज नहीं आना चाहिए। ऐसे फ्लक्चुएशंस मार्केट में होते रहते हैं, हमें बिगर पिक्चर पर ध्यान देना चाहिए एंड लॉन्गर टर्म पर्सपेक्टिव से अगर हम इन्वेस्टेड रहें तो हमारे फाइनेंशियल गोल्स अचीव करने में इसमें दिक्कत कभी नहीं आती। तो मार्केट गिरने के रीजंस समझना इंपॉर्टेंट है, उस पर रिएक्ट करना इंपॉर्टेंट नहीं है। तो इसी के साथ हम इस वीडियो को कंक्लूड करते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा एंड शेयर भी कीजिए विद मैक्सिमम पीपल। मिलेंगे अगले वीडियो में। Thank you so much.